Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. चलिए डिस्कस करते हैं 14 January 2021 के daily current affairs MCQ। और स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, खुशखबरी आप लोगों के लिए, Unacademy Pledge 2.0 स्टार्ट हो चुकी है। ये है एक फ्री टेस्ट सीरीज उन क्वेश्चंस की जो हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर। बहुत अच्छा तरीका है मेमोराइज करने का सारी इन्फॉर्मेशन को। आपको सिंपली क्या करना है, जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन सेक्शन है यहाँ पर जाओ, यहाँ पे आपको दिखेगा Unacademy प्लेज, इस लिंक पर क्लिक कर लो। अगर आप मोबाइल फ़ोन पे हो तो पहले गूगल प्ले स्टोर पे जाकर Unacademy की ऐप डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे रजिस्टर कर लो और फिर यहाँ पे लिंक पे क्लिक करना। आपसे अगर एक कोड पूछें, कोड डाल देना PD10 और इस तरीके से यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा ये पेज। यहाँ पे एनरोल कर लो और लगातार आपको मिलेंगे यहाँ पर 5 टेस्ट और ये टेस्ट होंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल। पहला टेस्ट स्टार्ट होने वाला है 15 January से। ऑलराइट, सो एनरोल कर लो, आपको एसएमएस आ जाएगा जब भी टेस्ट स्टार्ट होगा। ऑलराइट, सो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि भारत की रैंक क्या है हाल ही में रिलीज हुए हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 के हिसाब से। और यहाँ पर सही उत्तर है option, option B, eighty fifth. Eighty fifth rank है यहाँ पर इंडिया की। पिछले साल थी 2020 में एटी फोर्थ। अब देखो पासपोर्ट को लेकर हो सकता है कि आपको एक दो और इंडेक्स दिख जाए, वहाँ पे रैंक कुछ और हो, मगर ध्यान रखना जो हेनली पासपोर्ट इंडेक्स है ये ज़्यादातर आता है एग्जाम में। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है यहाँ पर ग्लोबल रैंकिंग। इंडिया और तजिकिस्तान की रैंक यहाँ पर सेम है, both of them are on rank 85। और इस लिस्ट में नंबर 1 देश है जापान। जापान की यहाँ पर रैंक है 1। वर्स्ट कंट्री है इस लिस्ट में अफगानिस्तान। और इस लिस्ट में यह चेक करते हैं कि किस पासपोर्ट से आपको ज़्यादा एक्सेस मिलेगा कंट्रीज का बिना वीज़ा के। और यहाँ पर डेटा ये लोग इस्तेमाल करते हैं इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का, IATA। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे मॉन्ट्रियल कनाडा में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि हाल ही में यूएस ने नेम किया है किस कंट्री को as a state sponsor of terrorism. ये यूएसए की एक लिस्ट है और इसमें जिस कंट्री को भी ये डालते हैं उस पर लगते हैं ऑटोमेटिकली सैंक्शंस। और हाल ही में यूएस ने इस लिस्ट में डाला है सी क्यूबा को। क्यूबा इससे पहले भी इस लिस्ट में रह चुका है, अब वापस क्यूबा आ चुका है स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म की लिस्ट में। और ये लिस्ट देखो हाल ही में बहुत न्यूज में भी थी क्योंकि सूडान जो एक अफ्रीकन कंट्री है इसको यूएस ने कुछ ही हफ्तों पहले इस लिस्ट से निकाला भी था। और आज के समय आप अगर देखें तो इस लिस्ट में है सिर्फ 4 देश, नॉर्थ कोरिया, ईरान, सीरिया और अब क्यूबा। क्यूबा की कैपिटल है हवाना। करेंसी ये लोग यूज करते हैं पेसो। और यहाँ पे आप देख पाएंगे यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की ट्वीट है इस टॉपिक को लेकर। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत अच्छा सवाल है, very important for every examination. यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन रिपोर्ट, हाल ही में ये रिपोर्ट रिलीज करी है मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट ने, पर्यावरण मंत्री ने यह रिपोर्ट रिलीज करी है। इस रिपोर्ट के हिसाब से भारत में प्रोटेक्टेड एरियाज कितने हैं, यहाँ पे आपकी ऑप्शंस हैं और सही उत्तर यहाँ पर है ऑप्शन ऑप्शन डी 903 है भारत में प्रोटेक्टेड एरियाज। प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं वाइल्ड लाइफ के लिए, एनिमल स्पीशीज के लिए, और इसमें बहुत ही चीज़ें आती हैं, सैंक्चुरीज आती हैं, नेशनल पार्क्स आते हैं, उसके अलावा कोस्टल और मरीन पार्क, ये सब मिलाकर टोटल भारत में 903 है प्रोटेक्टेड एरियाज। और ये 903 प्रोटेक्टेड एरियाज कवर करते हैं भारत के टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का 5%। ये सब बताया गया है इस रिपोर्ट में। और इस रिपोर्ट में इन्होंने कवर किया है भारत के 146 नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को। और ये भी बताया गया है इन द फ्यूचर कि एक प्रॉपर रैंकिंग मिलेगी आपको, जहां पर आपको पता लगेगा कि देश में टॉप टेन, टेन बेस्ट नेशनल पार्क कौन से हैं, 5 कोस्टल और मरीन पार्क कौन से हैं, और टॉप 5 जूस कौन से हैं देश में। ये हम कर रहे हैं ताकि कंपटीशन बढ़े और हर स्टेट कोशिश करे कि उनका जो नेशनल पार्क है ये हो नंबर 1। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि टेस्ला फाइनली जो इंडिया आ चुका है, ये सेटअप करेंगे अपना रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर इनमें से किस शहर में? बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है ये, तो इसको आप इग्नोर कर नहीं सकते। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी बेंगलोर। बेंगलोर में सेटअप करेंगे अपना एक रिसर्च और डेवलपमेंट सेंटर, और उम्मीद यह है कि बहुत ही जल्द इंडिया में भी ये कार मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट करेंगे। A big boost for make in India. Next question यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है कि हाल ही में इंडियन रेलवेज को, भारतीय रेलवेज को कितने अवार्ड मिले हैं नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड्स 2020 में? यहाँ पे आपके ऑप्शंस, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी 13। अगर आप रेलवेज के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं स्पेशली, तो मैं कहूँगा ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडियन रेलवेज को यहाँ पर मिले हैं 13 अवार्ड्स, और ये अवार्ड देता कौन है? ये देता है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये honourable minister of state of power है यहाँ पे श्री आर के सिंह, इन्होंने भी यहाँ पर दी है स्टेटमेंट। और इंडियन रेलवेज को जो अवार्ड दिए गए हैं बहुत सी कैटेगरी से मिले हैं, ट्रांसपोर्ट कैटेगरी में, बिल्डिंग कैटेगरी में, और जो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट है डिविजनल रेलवे मैनेजर ऑफिस का इन नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे, इसको मिला है certificate of merit in the building category. और भारतीय रेलवेज हाल ही में वैसे भी न्यूज में थी क्योंकि सुनील शर्मा जी को अपॉइंट किया गया है चेयरमैन और chief executive officer CEO railway board का। सो, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं रेलवे से रिलेटेड, इसको भी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपको बताना है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में कैंसिल किया है लाइसेंस इनमें से किस बैंक का? तो ये है यहाँ पे आपके सामने ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पे है वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक। ये है एक कोऑपरेटिव बैंक और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि इसका लाइसेंस कैंसिल, मगर चिंता की बात नहीं है। आरबीआई ने यहाँ पे अश्योर किया है कि 99% लोगों का जो यहाँ पे डिपॉजिट्स है ये है एब्सोल्युटली सिक्योर। और इसका लाइसेंस कैंसिल किया क्यों गया है? क्योंकि आरबीआई की जो गाइडलाइंस हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं फंड्स को लेकर, ये बैंक पूरा नहीं कर पा रहा था और इसलिए इसका लाइसेंस हुआ है कैंसिल।
अब पिछले साल आप अगर देखो 2020 में तो कई और बैंक्स हैं जिनके लाइसेंस कैंसिल हुए हैं। एक तो है मपूसा बैंक और द कराज जनता सहकारी बैंक। ये सब जो बैंक्स हैं ये भी अपने लाइसेंस खो चुके हैं। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस टेलीकॉम कंपनी ने पार्टनरशिप करी है national small industries corporation NSIC के साथ, ताकि डिजिटली ट्रांसफॉर्म किया जा सके छोटे उद्योगों को, एमएसएमईज को फायदा पहुंचाने के लिए ये पार्टनरशिप करी है एनएसआईसी ने भारती एयरटेल के साथ। भारती एयरटेल के साथ हुई है ये पार्टनरशिप और यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें micro small and medium enterprises MSME को ये बेनिफिट देने की कोशिश करेंगे अपनी पार्टनरशिप के अंडर। और एनएसआईसी के बारे में ये जान लो कि ये है एक मिनी रत्ना पीएसयू और ये आता है ministry of micro small and medium enterprises के अंडर। और एनएसआईसी ये सब इसलिए कर रहा है क्योंकि 2019 में इससे पहले इन्होंने एक MOU memorandum of understanding sign किया था micro small and medium enterprise ministry के साथ। जी हाँ, एमएसएमई की एक मिनिस्ट्री भी है और यहाँ पर मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत अच्छा प्रश्न है ये, ये आप किसी भी एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे आपसे ये पूछा जा रहा है कि हाल ही में जो वन प्लैनेट समिट 2021 हो रहा है, ये वर्ल्ड बैंक और यूनाइटेड नेशंस के साथ कौन सा देश होस्ट कर रहा है? यहाँ पे है आपके ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन बी फ्रांस। जी हाँ, फ्रांस, वर्ल्ड बैंक और यूएन मिलकर ऑर्गेनाइज करते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट समिट वन प्लैनेट समिट 2021। ये समिट शुरू हुआ था 2017 में और कोशिश यहाँ पर ये होती है कि जो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट है जिसको साइन किया गया था 2000, एक्चुअली जो सामने आया था दुनिया के 2015 में इन कॉप 21, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21, वहां पर जो भी वादे किए गए हैं कार्बन एमिशंस को लेकर, एनवायरनमेंट को लेकर, उसको कंट्रीज प्रॉपरली फॉलो करें और वो वादे निभाएं। तो आप ये कह सकते हैं कि एक रिमाइंडर कॉल होता है आ, सारी दुनिया को कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को आपको फॉलो करना है। और इस समिट का इस बार एक थीम भी था, थीम है यहाँ पर let's act together for nature. और यहाँ पे अभी आप देख पाएंगे यूएन की वेबसाइट का कटआउट है, one planet summit, France in cooperation with UN World Bank launch this summit. एक कमेटी बनाई थी भारत सरकार ने टीआरपी को रिव्यू करने के लिए। टीआरपी होता है टेलीविजन रेटिंग पॉइंट। हर चैनल चाहता है कि उसकी टीआरपी ऊपर हो, टीआरपी मतलब कि ओवरऑल कितनी व्यूअरशिप है उस चैनल की। तो यहाँ पर इस कमेटी ने टीआरपी गाइडलाइंस को लेकर अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी है इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मंत्रालय को। अब आगे ये डिसाइड करेंगे कि टीआरपी को लेकर क्या निर्णय लेना है। तो आपको सिंपली ये बताना है कि जिस कमेटी ने ये रिपोर्ट सबमिट करी है इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री को, इस कमेटी के हेड कौन है? बहुत ही फेमस है, काफी आजकल न्यूज में भी है ये। और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ए शशि शेखर वेम्पति। इन्हीं के अंडर बनी थी ये कमेटी। और मैं आपको ये बता दूं ये सीईओ हैं प्रसार भारती के, वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन के बारे में वैसे भी आपको बताना चाहिए। प्रसार भारती है भारत की सबसे बड़ी पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी, जिसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे नई दिल्ली में। और ministry of information and broadcasting में मिनिस्टर कौन है? यहाँ पर मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे यह पूछा जा रहा है कि डीआरडीओ ने हाल ही में किसके साथ एसोसिएशन करके, किसके साथ काम करके डेवलप करी है भारत की पहली इंडिजिनस, मतलब कि जो इंडिया में डेवलप हुई है भारत की पहली इंडिजिनस मशीन पिस्तौल ASMI। ये बहुत न्यूज़ में आज के समय, और ये डीआरडीओ ने कारनामा करके दिखाया है इंडियन आर्मी ने। तो डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने मिलकर डेवलप करी है भारत की पहली इंडिजिनस मशीन पिस्तौल ASMI। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसकी फोटो है, ये आजकल बहुत न्यूज़ में है। ये यूजी क्लास जो सीरीज होती है गन्स की उसमें आती है, और ये फायर कर सकती है at a range of 100 metres. Very important. So अब बात करते हैं उस क्वेश्चन की जो मैंने आपसे पूछा था 13 January 2021 को। मैंने आपसे पूछा था कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP को कौन रेकमेंड करता है इनमें से, और यहाँ पे सही आंसर है the commission for agricultural cost and prices. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ, ये एमएसपी तय कर रहे हैं 2009 से, और इसके बारे में बहुत सारे अच्छे आंसर थे in the comment section below. एक आंसर को यहाँ पे मैं फीचर कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी आंसर कम अच्छे थे। All of you have done a very good job. और जितनी बार आप ये चीज़ें लिखोगे, जितनी बार आप टाइप करोगे, मेंटली आपके माइंड में सारी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी ड्रिल, आप इसको भूलोगे नहीं। तो बहुत अच्छा आंसर है यहाँ पर बाय सिद्धांत सिंह। अब बात करते हैं उस क्वेश्चन के बारे में जिसका आंसर आपको करना है आज की वीडियो में। क्वेश्चन आपके सामने ये है, ये क्वेश्चन बाय द वे आया था सीजीएल 2016 के एग्जाम में, एसएससी सीजीएल के एग्जाम में आया था ये 2016 में। आपसे यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि सॉइल ऑफ केरला रिच है, इनमें से किस टाइप की सॉइल्स में, केरला में जो आपको मिट्टी मिलेगी वहाँ पर ज़्यादातर जो मिट्टी है वो कौन सी है, एलोविल, लेटराइट, सैंडी सॉइल या फिर लोमी सॉइल। नीचे कमेंट सेक्शन में करो इसका आंसर। यहाँ पे आप बता सकते हैं कि बाकी जो ऑप्शंस हैं, ये सॉइल आपको कौन सी स्टेट्स में मिलेंगी, इन सॉइल्स में आप क्या ग्रो कर सकते हैं, काफ़ी कुछ यहाँ पे आप लिख सकते हैं। And your answer can educate other peoples as well. और अगर आपको किसी का आंसर पसंद आए, आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, तो उनको एनकरेज करिएगा आंसर को लाइक करने के लिए, और वीडियो भी आपको पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। सो, ये है अंत इस वीडियो का। मिलता हूँ आपसे कल सुबह। Thank you for listening and as always God bless you all.